आज हम देखते हैं कि इंसान में इंसानियत घम और जातिवाद जादा ही बढ़ शुका है अगर किसी कुत्ते की जान को इंसान बचाता है तो हम यह नहीं कहते हैं कि इनसान ने एक कुत्ते की जान बचाईए हम यह कहते हैं कि एक हिंदू इंसान ने कुट्टे के जान बचे है, एक मुस्लिम इंसान ने कुट्टे के जान बचे है हर बात में जाती बात इंवाल्फ करना, हर बात भी कास्टिसम इंवाल्फ करना, फिर कई न कई लडाई का उसर बनता है आर्टिकल 17 में पताती है कि एबॉलिशन करना अंडेशिपरेटी का आर्टिकल 15 में पताता है कि हर तरीके की डिस्टिमेशन को रोक लगाना और दलिद यह जो टाम है कॉंसे अप उसे शेडिूल कास्ट कहा जाता है कास्ट इस्टम के कही नेगिटिव इंपेक्स भी हुआ थे हैं इंडिया में अपकर कास्ट और लोवर कास्ट जैसे तर्म बहुत यूस होते हैं और उसके बाद एक समाज सामने होता है और एक समाज पीछे होता है जैसे कि हमारी कंट्री डेफलप नहीं होता इसके सुलूशन्स यह हो सकते हैं कि हम प्रॉपर नॉलेश दे कास्ट के बारे में और कास्ट यह टर्म को कम यूस करें सुशो कल्चुर इनिक्वालिटी को प्रमोट ना को प्रमोट नहीं होता है